रोमन रेंस ने टेक दिये अपने घुटने जे उसो के सामने और जिमी उसो का मार मार कर किया बुरा हाल जानेंगे सब कुछ इसी वीडियो में तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखियेगा इस स्मैक डाउन में ट्राइबल कोड होता है जिसके अंदर जिमी अट जे उसो आते है शुरुवात में फिर उसके बाद इंटर्फियर करके आते है रोमन रेंस अपनी गद्डी छोल कर जे उसो को ट्राइबल चीफ बना डालते पर उसके बाद जे उसो उन्हें समझाने कोश परेकिन अच्छानक रोमवन रेंश उनक पर लो बलॉव लगा देते हैं, जिससे जे उसो महीँ ठेर हो या थे धे छे रोमन रेंस और सखोवा टार्गेट करते जिमी उसो में लेकिन अचानक जे सोलो सिकोवा की नजर पड़ती है ट्राइबल चीफ के ताच पर क्या सोलो सिकोवा की हवस ने उन्हें रोमन रेंस के अगेंस्ट करना है इस मैच के अंदर लेकिन दोस्तों सोलो सिकोवा जे उसो पर अटाक करते हैं और ट्राइबल चीफ का बहु तोड़ दालते हैं जिसकी वज़े से Jimmy Uso के rips destroy हो जाते हैं लगता है आगे चलके Jimmy Uso नहीं आएंगे फिर उसके बाद Jay Uso ring में आकर Roman Reigns और Solo Sikowa को destroy करकर Roman Reigns को challenge करते हैं summer slam में Roman Reigns versus Jay Uso का undisputed heavyweight championship match होगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस tribal court के बारे में तो दोस्तों आने वाले कुछ समय में Jimmy J. Uso और Roman Reigns के बीच और खतरनाक तरीखे से यूद होगा और Jay Uso बहुत ही खतरनाक तरीखे से पीट पीट का Roman Reigns को पेल देंगे क्या Solo Sikowa की हवस उन्हें Roman Reigns के खिलाफ कर देंगी जानेंगे अगली वीडियो में तो हमारे चैनल प्रेटर रेजलिंग पर बने रहिए See you later in the next वीडियो